हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा 2021 में झारखंड के सफल विद्यार्थियों को सरकार ने किया सम्मानित। सीएम ने सारथी योजना का किया ऐलान। झारखंड सरकार की ओर से सिविल सर्विसेज परीक्षा में सफल राज्य के विद्यार्थियों के लिए मंगलवार को अभिनंदन समारोह आयोजन किया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा सफल अभ्यर्थियों को सम्मानित किया गया। अभिनंदन समारोह में सिविल सेवा परीक्षा 2021 में सफल सभी 26 झारखंड के विद्यार्थियों ने अपना अनुभव साझा किया। सफल विद्यार्थियों का कहना था कि हार्डवर्क और अपने लक्ष्य के प्रति समर्पण से कठिन से कठिन राह आसान हो जाती है। इस दौरान सीएम ने झारखंड की सारथी योजना की भी जानकारी दी। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि इस बार तो कमाल हो गया है। राज्य के 24 में से 11 जिलों से 26 विद्यार्थियों ने यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में सफलता हासिल की है और झारखंड का नाम रोशन कर दिया है। उन्होंने कहा है कि राज्य के युवा जो किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, राज्य सरकार उनका सारथी बनेगी। राज्य में जल्द ही मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत की जाएगी। इस योजना का उद्देश्य राज्य के सभी वर्ग समुदाय के वैसे विद्यार्थी यूपीएससी, जेपीएससी सहित अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए कोचिंग इत्यादि के खर्च का वहन नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें राज्य सरकार अपने खर्च से प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कराएगी। राज्य में 28 और 29 को भारी बारिश के आसार। झारखंड में 28 और 29 जुलाई को कई जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। 28 जुलाई को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में धनबाद, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं 29 जुलाई को उत्तरी भाग में पलामू से लेकर साहिबगंज के बीच कुछ जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। ऐसा झारखंड से होकर गुजर रहे मानसून टर्बलाइन और आसपास बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से होगा। अभी राजस्थान से होकर बंगाल की खाड़ी तक निम्न दबाव का प्रभाव है। इसके असर से मंगलवार को कई जगहों पर बारिश हुई है। मौसम पूर्वानुमान में आने वाले चार दिनों तक अधिकतम तापमान में कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा। वहीं आज राज्य के कई स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा की प्रबल संभावना है। पालतू जानवरों से मंकी पॉक्स का खतरा, सरकारी अलर्ट जारी, अस्पतालों में आइसोलेशन वार्ड रेडी। देश में मंकी पॉक्स के बढ़ते मामलों को देखते हुए झारखंड में दहशत का आलम है। झारखंड सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिलों को अलर्ट जारी कर दिया है। सिविल सर्जन को सदर अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड तैयार रखने को कहा गया है। जिलों में तेजी से आइसोलेशन वार्ड तैयार करने की कवायद शुरू हो गई है। मंकी पॉक्स के मरीजों को यहाँ रखकर इलाज किया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग ने सभी सिविल सर्जन को इस संबंध में एक एडवाइजरी भी जारी कर दिया है। राजधानी रांची के सदर अस्पताल में तो मंकी पॉक्स के इलाज के लिए ऊपरी तले पर आइसोलेशन वार्ड भी बना दिया गया है। यहां पर करीब 20 बेड रखे गए हैं। मंकी पॉक्स के मरीजों को यहीं रखा जाएगा। 24 घंटे वहां डॉक्टरों की निगरानी में ही रहेंगे। वहीं सदर अस्पताल में कोरोना संक्रमितों के लिए तीसरे तल्ले पर इलाज के लिए पहले से व्यवस्था है। रांची के civil surgeon doctor Vinod Kumar ने बताया कि मंकी पॉक्स बीमारी की रोकथाम या इलाज के लिए न ही कोई वैक्सीन है और न ही कोई दवा उपलब्ध है। हालांकि यह जानलेवा संक्रमण नहीं है, लेकिन तैयारी को लेकर आइसोलेशन वार्ड तैयार किया गया है।
मालूम हो कि केरल के बाद दिल्ली में भी मंकी पॉक्स के मामले मिलने के बाद झारखंड में भी सतर्कता बढ़ा दी गई है। सिविल सर्जन ने बताया कि यह बीमारी जानवरों से फैलती है, खासकर कुत्ते से फैलने के प्रमाण मिले हैं। दूसरी ओर पालतू जानवरों से भी यह बीमारी फैल सकती है, इसलिए जरूरी है कि सतर्कता बरती जाए और जानवरों से दूरी बनाकर ही रहा जाए। सहायक आचार्य के पचास हजार पद एवं कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक को कैबिनेट में मिल सकती है मंजूरी। झारखंड कैबिनेट की बैठक 29 जुलाई को होगी। बैठक शाम चार बजे से प्रोजेक्ट भवन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में होगी। इस संबंध में मंत्रिमंडल सचिवालय समन्वय विभाग ने जानकारी दी है। बैठक में कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर सहमति मिलने की चर्चा है। इसके अलावा कैबिनेट में कुछ विधेयक को भी मंजूरी मिल सकती है। सहमति मिले विधेयक को विधानसभा के मानसून सत्र में रखा जाएगा। जानकारी के मुताबिक कैबिनेट में झारखंड राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक प्रस्ताव आ सकता है। बता दें कि यह विधेयक बजट सत्र 2022 में पारित हुआ था। बाद में राज्यपाल रमेश बैस ने यह कहकर लौटा दिया था कि विधेयक में हिंदी और अंग्रेजी संस्करण में विभिन्नता है, इसे दोबारा सदन से पारित किया जाना है। कैबिनेट में शिक्षा विभाग अंतर्गत पचास हजार सहायक आचार्य के नियुक्ति को लेकर भी प्रस्ताव आने की चर्चा है। बता दें कि बीते दिनों स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बताया गया था कि सहायक आचार्य के लगभग पचास हजार पदों के सृजन के प्रस्ताव पर प्रशासी पदवर्ग समिति की स्वीकृति मिल गई है। अब इस पर कैबिनेट की स्वीकृति ली जानी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर बड़ी आफत, अब प्रेस सलाहकार को ईडी का समन, अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू भी फंसा। साहिबगंज के बड़हरवा टेंडर विवाद में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान कर रही ईडी की टीम ने अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू को समन कर दिया है। पिंटू को ईडी ने एक अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया है। इससे पहले ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को समन कर पूछताछ के लिए बुलाया था और उसी दिन उन्हें गिरफ्तार भी किया था। तब से पंकज मिश्रा ईडी के रिमांड पर हैं। उन्हें मंगलवार को ईडी की विशेष अदालत में छह दिन की रिमांड अवधि बढ़ा दी गई है। अब बताया जा रहा है कि एक अगस्त को पिंटू से साहिबगंज में खनन लीज व क्रशर लाइसेंस से संबंधित कई मामलों में पूछताछ होगी। उनसे अवैध खनन के बारे में भी ईडी जानकारी लेगा। अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पिछले कई वर्षों से जुड़े हैं। कारगिल विजय दिवस पर बीजेपी ने निकाली पदयात्रा, कारगिल युद्ध के वीर सैनिकों को किया नमन। कारगिल विजय दिवस के अवसर पर सैनिकों के सम्मान में मंगलवार को भारतीय जनता युवा मोर्चा रांची महानगर अध्यक्ष रोमित नारायण सिंह के नेतृत्व में डिप्टी पाड़ा कचहरी चौक से शहीद चौक तक कारगिल विजय पदयात्रा निकाली गई। इस अवसर पर भारत माता की जय, वंदे मातरम, भारतीय सेना जिंदाबाद, कारगिल युद्ध में शहीद हुए सैनिक अमर रहे नारों से पूरा शहर गूंज रहा था। रांची विधायक सीपी सिंह ने कहा कि आज ही के दिन भारतीय सेना ने पाकिस्तान सेना को कारगिल के दुर्गम पहाड़ों पर मुंहतोड़ जवाब देकर परास्त किया था। कारगिल विजय भारतीय सेना के अदम्य साहस, समर्पण, कार्यकुशलता और त्याग के लिए सदैव याद किया जाएगा।
आईएएस पूजा सिंघल को नहीं मिली जमानत, तीन अगस्त को होगी अगली सुनवाई। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार और निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को जमानत के लिए अभी इंतजार करना होगा। जमानत याचिका को लेकर मंगलवार को विशेष अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद कोर्ट से जमानत नहीं मिली। कोर्ट ने अगली सुनवाई तीन अगस्त दो हज़ार बाईस को निर्धारित की है। मंगलवार को हुई सुनवाई में ईडी ने कोर्ट से जवाब दायर करने के लिए समय की मांग की है। इस वजह से सुनवाई की अगली तारीख निर्धारित की गई है। ईडी दफ्तर पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने लगाया बीजेपी का बोर्ड, बापू वाटिका में सत्याग्रह। नेशनल हेराल्ड अखबार से जुड़े कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से हो रही ईडी की पूछताछ से नाराज कांग्रेसी झारखंड सहित देश भर में आंदोलन कर रहे हैं। इसके तहत यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने मंगलवार को हिनो स्थित ईडी दफ्तर पर न केवल नारेबाजी की, बल्कि ईडी दफ्तर पर भाजपा कार्यालय का बोर्ड भी लगा दिया। कांग्रेसियों ने भाजपा के खिलाफ संवैधानिक संस्थानों के दुरुपयोग का आरोप भी लगाया है। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से ईडी की पूछताछ से नाराज कांग्रेसियों का गुस्सा मंगलवार को ईडी दफ्तर पर भी दिखा। यूथ कांग्रेस के सैकड़ों कार्यकर्ता राजधानी रांची के हिनो स्थित ईडी दफ्तर पहुंचे और कांग्रेस अध्यक्ष से पूछताछ के विरोध में प्रदर्शन किया। गुमला के आवासीय विद्यालय में चार छात्राएं कोरोना पॉजिटिव, स्कूल में हड़कंप, सभी छात्राओं के लिए गया सैंपल। Jharkhand Mein Corona के मामलों में लगातार इजाफा हो रहा है। लातेहार के बाद अब गुमला कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय की चार छात्राएं कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। इसकी पुष्टि civil surgeon doctor Raju Kashyap ने की है। उन्होंने बताया कि कस्तूरबा विद्यालय में कई छात्राओं को सर्दी जुकाम की शिकायत थी। इस पर पंद्रह छात्राओं को कोरोना जांच के लिए गुमला सदर अस्पताल लाया गया था। इनमें चार छात्राएं कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। गुमला कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में कोरोना संक्रमित पाई गई छात्राओं को स्कूल में ही आइसोलेट किया गया है। उन्हें दवाइयां भी उपलब्ध करा दी गई है। साथ ही मंगलवार को विद्यालय की सभी एक सौ बिरासी छात्राओं का सैंपल कोरोना जांच के लिए लिया गया है। विद्यालय में चार छात्राओं के पॉजिटिव पाए जाने के बाद विद्यालय प्रबंधन व स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया है। सभी छात्राओं को एक दूसरे से दूरी बनाकर काम करने की नसीहत दी गई है। इसके अलावा civil surgeon doctor Raju Kashyap ने जिलेवासियों से पूरी सावधानी बरतते हुए काम करने की अपील की है। झारखंड के मनरेगा मजदूरों का एक सौ दस दशमलव आठ दो करोड़ रुपए बकाया। मजदूरों को रोजगार देने के लिए शुरू की गई मनरेगा योजना में मजदूरी का वक्त पर भुगतान नहीं हो पा रहा है। हालत यह है कि इस योजना के तहत बारह राज्यों के मजदूरों का तीन हजार नौ सौ नवासी करोड़ रुपए बकाया है। झारखंड के मजदूरों का भी एक सौ दस दशमलव आठ दो करोड़ रुपए उन्नीस जुलाई तक का बकाया है। झारखंड में मनरेगा मजदूरों को समय पर मजदूरी नहीं मिलने की वजह से उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार से पैसे नहीं मिलने के चलते मनरेगा मजदूरों का भुगतान नहीं हो पाया है। इस वजह से मनरेगा कार्यों पर प्रतिकूल असर पड़ रहा है। मजदूर भी दूसरे कार्यों को करने को मजबूर हैं। इस बारे में केंद्रीय ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से कहा गया है कि मनरेगा मजदूरों के भुगतान के लिए राशि जल्द जारी की जाएगी।
पंकज मिश्रा को ईडी ने अदालत में किया पेश, फिर भेजे गए छह दिनों की रिमांड पर। सीएम हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को छह दिन की रिमांड अवधि पूरी होने के बाद एक बार फिर से रांची में ईडी की विशेष अदालत में पेश किया गया। ईडी पंकज मिश्रा को एक बार फिर से रिमांड पर लेना चाहती थी। ईडी की दलील सुनने के बाद कोर्ट ने पंकज मिश्रा की रिमांड अवधि छह दिन और बढ़ा दी। पंकज मिश्रा की रिमांड अवधि छह दिन और बढ़ा दी गई है। अब अगले छह दिनों तक ईडी पंकज मिश्रा से पूछताछ करेगी। झारखंड में मिला मंकी पॉक्स का मरीज, सात वर्षीय बच्ची में दिखे लक्षण, गढ़वा सदर अस्पताल में भर्ती। झारखंड के गढ़वा शहर के टंडवा मोहल्ले की एक सात वर्षीय बालिका में मंकी पॉक्स के लक्षण पाए गए हैं। बालिका को सदर अस्पताल के एक वार्ड में अलग रखकर इलाज किया जा रहा है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग ने अभी तक मंकी पॉक्स होने की पुष्टि नहीं की है, लेकिन बच्ची के शरीर में मंकी पॉक्स के मिलते जुलते लक्षण होने की बात कही जा रही है। उसके शरीर पर छाले होने, दर्द व कई अन्य लक्षण बताए जा रहे हैं। इस संबंध में जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर संतोष कुमार मिश्रा ने बताया है कि जिला सर्विलांस टीम बीमार बालिका की स्थिति पर नजर रखते हुए फिलहाल सदर अस्पताल में एक वार्ड में रखकर उसका इलाज किया जा रहा है। जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर संतोष कुमार मिश्रा ने कहा है कि बच्ची को एंटीबायोटिक्स दवाएं दी जा रही है, साथ ही छाले जैसे घावों की साफ सफाई की जा रही है। उन्होंने बताया है कि आईसीएमआर एनआईवी पुणे में बीमार बालिका का पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ब्लड जांच, सीरम जांच व घाव के इर्द गिर्द की परत के नमूने लेकर भेजा जाएगा। जांच रिपोर्ट आने के बाद ही स्पष्ट तौर पर कुछ कहा जा सकता है। पीसीआर और टाइगर की शुरू हुई ई मॉनिटरिंग, अब निगरानी में होंगे कानून के रखवाले। राजधानी रांची में आम लोग की सुरक्षा के लिए 45 पीसीआर, 70 पेट्रोलिंग गाड़ी, 40 बाइक दस्ता दिन रात ड्यूटी पर रहते हैं, लेकिन फिर भी आम लोगों की शिकायत होती है कि पुलिस सही समय पर घटनास्थल पर नहीं पहुंच पाती है, या यूं कहें तो आम इंसान यह धारणा ही बना चुका है कि पुलिस वारदात के बाद ही मौके पर पहुंचती है। लेकिन अब राजधानी रांची में पुलिस के प्रति यह धारणा आपको बदलनी पड़ सकती है, क्योंकि पीसीआर और टाइगर मोबाइल के बाद अब राजधानी के सभी थानों के वाहनों को जीपीएस से जोड़ दिया गया है। अब यह वाहन किस समय में कहां पर रहेंगे, इसकी निगरानी थानेदार से लेकर बड़े अधिकारी तक अपने मोबाइल से ही एक क्लिक पर जान लेंगे। दरअसल राजधानी रांची के पुलिस के नए कप्तान यानी एसएसपी किशोर कौशल चाहते हैं कि रांची पुलिस बेहतर परफॉर्म करे, सूचना पर त्वरित कार्रवाई के साथ साथ उनका मूवमेंट भी क्विक हो। इसके लिए सबसे पहले जिन पुलिसकर्मियों के कंधे पर शहर की निगरानी की जिम्मेदारी है उन्हें दुरुस्त किया जा रहा है। इसके तहत रांची के सभी जो है पैंतालीस पीसीआर, सत्तर पेट्रोलिंग गाड़ी और 40 बाइक दस्ता कुछ जीपीएस सिस्टम से अपग्रेड कर दिया गया है। वर्तमान समय में लगभग सभी जो है गश्ती वाहन, पीसीआर और टाइगर जवानों के पल पल लोकेशन मिल रहे हैं। छकरबंधा बूढ़ा पहाड़ कॉरिडोर में नक्सलियों के खिलाफ बड़ा अभियान, 10 से अधिक कंपनी जवानों को किया गया तैनात। पलामू के छकरबंधा कॉरिडोर से बूढ़ा पहाड़ कॉरिडोर में नक्सलियों के खिलाफ बड़ा अभियान शुरू हुआ है। इस अभियान में सीआरपीएफ, जगुआर, आईआरबी और जैप के जवानों की तैनाती की गई है। हाल के दिनों में छकरबंधा के इलाके में बिहार में तैनात कोबरा और सीआरपीएफ के जवानों ने माओवादियों के कई ठिकानों को नष्ट कर दिया है और भारी मात्रा में हथियार समेत कई सामग्री को जब्त किया गया था।
इस कार्रवाई के बाद माओवादियों का दस्ता छकरबंधा से भाग गया था। सुरक्षा बलों और सुरक्षा एजेंसियों को आशंका है कि माओवादी छकरबंधा से निकलकर बूढ़ा पहाड़ के इलाके में भाग सकते हैं। बिहार के छकरबंधा से छत्तीसगढ़ के बूढ़ा पहाड़ कॉरिडोर में चतरा, पलामू, लातेहार का इलाका शामिल हैं। इन कॉरिडोर में पहले से ही 20 से अधिक पुलिस कैंप बनाए गए हैं। सभी कैंप हाई अलर्ट पर हैं, जबकि 10 अतिरिक्त कंपनियों को तैनात कर अभियान शुरू किया गया है। मानसून के दौरान इस कॉरिडोर में नक्सलियों के खिलाफ यह बड़ा अभियान है। इस अभियान में पलामू, चतरा और लातेहार के सुरक्षा बल संयुक्त रूप से शामिल हैं। झारखंड कांग्रेस का सत्याग्रह, प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर बोले, संवैधानिक संस्थानों का हो रहा दुरुपयोग, देश भर में कांग्रेस सत्याग्रह कर रही है। यह सत्याग्रह ईडी द्वारा सोनिया गांधी से की जा रही पूछताछ के विरोध में किया जा रहा है। ईडी नेशनल हेराल्ड मामले में सोनिया गांधी से पूछताछ कर रही है। देश भर में चल रहे सत्याग्रह की कड़ी में मंगलवार को झारखंड प्रदेश कांग्रेस की ओर से भी सत्याग्रह किया गया। झारखंड की राजधानी रांची के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान स्थित बापू वाटिका में प्रदेश कांग्रेस ने सत्याग्रह कर विरोध जताया। मौके पर जो कांग्रेसी नेताओं ने कहा है कि भाजपा संवैधानिक संस्थानों का इस्तेमाल कांग्रेस के खिलाफ कर रही है, ऐसे में उनके खिलाफ कांग्रेस का यह सत्याग्रह जारी रहेगा। सत्याग्रह में झारखंड प्रदेश कांग्रेस के विधायक बादल पत्रलेख, उमाशंकर अकेला, नमन बिक्सल कोगाड़ी, राजेश कच्छप, ममता देवी, बन्ना गुप्ता, पूर्व विधायक बंधु तिर्की, पूर्व जो प्रदेश अध्यक्ष सुखदेव भगत आदि मौजूद थे। बताते चले कि सत्याग्रह का नेतृत्व प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर कर रहे थे। पुण्यतिथि के दिन आएगा जज उत्तमानंद हत्याकांड का फैसला, अदालत ने पूरी की सुनवाई। न्यायाधीश उत्तमानंद हत्याकांड में अदालत न्यायाधीश के पुण्यतिथि के ही दिन अपना फैसला सुनाएगी। 28 जुलाई 2021 की सुबह न्यायाधीश की ऑटो से टक्कर मारकर हत्या कर दी गई थी। धनबाद के सीबीआई के विशेष न्यायाधीश रजनीकांत पाठक की अदालत ने इस मामले का स्पीडी ट्रायल किया है और महज पांच महीने में अंठावन गवाहों का बयान दर्ज किया है। अदालत ने मंगलवार को सुनवाई के बाद 28 जुलाई 2022 की तारीख जजमेंट के लिए निर्धारित कर दी है। सुनवाई के दौरान सीबीआई के क्राइम ब्रांच के स्पेशल पीपी अमित जिंदल ने आरोप पत्र के कुल एक सौ उनासी गवाहों में से अंठावन गवाहों का बयान दर्ज कराया था। सीबीआई ने दावा किया है कि आरोपित लखन वर्मा एवं राहुल वर्मा ने जानबूझकर जज साहब को जो टक्कर मारी, जिनसे उनकी मौत हो गई। साहिबगंज खनन मामले में ईडी की दो दिन की छापेमारी, जाने क्या क्या जब्त किया, क्या फ्रिज। खनन मामले को लेकर साहिबगंज में पिछले दो दिनों से ईडी की छापेमारी चल रही है। ईडी ने इन दो दिनों की छापेमारी की कार्रवाई का पूरा ब्यौरा मुहैया कराया है। ईडी ने बताया है कि डीएमओ और डीएफओ ऑफिस में अधिकारियों की मौजूदगी में दस्तावेजों की जांच पड़ताल की गई। दो क्रशर प्लांट फ्रीज कर दिया गया है। ईडी के मुताबिक मंगलवार को तकरीबन 25 मिनट तक टीम ने खनन कार्यालय में बैठकर दस्तावेजों की पड़ताल की और कार्यालय से फिर 12 बजे ईडी की टीम निकली।
ईडी ने जो है मंडो अंचल के मारीकुट्टी मौजा में चल रहे मां अम्बे स्टोन वर्कर्स के दो क्रशर प्लांट को जो है तत्काल फ्रीज कर दिया है। दोनों प्लांट दाग नंबर बावन तिरपन है। प्लांट का प्रोपराइटर पवित्र कुमार यादव बताया जाता है। पवित्र छोटू यादव का भाई भी है। इन दोनों क्रशर प्लांट को दुर्गाबाड़ी ओपी थाना की अभिरक्षा में सौंप दिया गया है। पुलिस ने क्रशर प्लांट की देखरेख के लिए पुलिस जवानों की तैनाती भी कर दी है। सूत्र बताते हैं कि इस कार्रवाई के दौरान ईडी के हाथ कई जो है महत्वपूर्ण दस्तावेज लगे हैं। ईडी को पता चला है कि कुछ लोग बड़ा क्रशर प्लांट स्थापित कर जो है कम उत्पादन दिखाकर धड़ल्ले से राजस्व की चोरी करते थे। मालगाड़ी पर चढ़कर चुरा रहा था कोयला, ओवरहेड तार की चपेट में आया युवक, मौत। धनबाद में मालगाड़ी से कोयला चुराने के दौरान ओवरहेड तार की चपेट में आने से एक युवक की दर्दनाक मौत हो गई है, जबकि उसके साथ की महिला गंभीर रूप से झुलस गई है। बताया गया कि Kusunda Tetulmari link rail line पर निश्चितपुर के पास खड़ी मालगाड़ी पर चढ़कर एक युवक कोयला चुरा रहा था। इसी दौरान ओवरहेड तार के हाई वोल्टेज करंट की चपेट में वह आ गया। मौके पर ही उसकी मौत हो गई, जबकि उसके साथ की एक महिला गंभीर रूप से झुलस गई है। हादसे के बाद युवक के परिजन शव लेकर भाग निकले। मृतक की पहचान विजय बावरी के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि वह ईस्ट बासुरिया इलाके का रहने वाला था। वहीं हादसे में झुलसी महिला की हालत गंभीर बताई जा रही है। झारखंड में हो बेहतर कैंसर संस्थान, सांसद संजय सेठ ने हेमंत सरकार से की केंद्र को प्रस्ताव भेजने की मांग। रांची के सांसद संजय सेठ ने कहा है कि झारखंड में कैंसर मरीजों की बढ़ती संख्या चिंताजनक है। इलाज के लोग महानगरों की ओर जाने को विवश हैं। राज्य सरकार से आग्रह किया है कि झारखंड में भी एक और बेहतर कैंसर संस्थान की स्थापना का प्रस्ताव भारत सरकार को भेजा जाए। आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण राज्य मंत्री डॉक्टर भारती प्रवीण पवार ने लोकसभा में रांची सांसद से पूछे गए सवाल पर बताया कि कैंसर, मधुमेह, हृदय रोग की रोकथाम को नियंत्रण के लिए भारत सरकार राज्य सरकारों से प्राप्त प्रस्ताव के आधार पर वित्तीय सहायता प्रदान करती है। इसके तहत पहले से उपचार प्रारंभ किए गए रोगियों की कीमोथेरेपी सुनिश्चित करने के लिए देश भर में दो सौ छियासठ जिला डे केयर सेंटर स्थापित किए गए हैं। रांची के साढ़े तीन लाख उपभोक्ताओं के यहाँ लगेंगे प्रीपेड स्मार्ट मीटर। झारखंड की राजधानी रांची में 20 अगस्त से स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगना शुरू हो जाएगा। हालांकि इससे पहले 16 अगस्त से नया मीटर लगाने की बात कही गई थी, लेकिन 16 अगस्त तक पहली खेप करीब 1200 मीटर रांची आएगी। इसके बाद 20 अगस्त से रांची सर्किल के अपर बाजार सब डिवीजन में 1000 उपभोक्ताओं के यहाँ पायलट प्रोजेक्ट के तहत नया मीटर लगाने का कार्य शुरू होगा। इसके सफल होने के बाद 30,000 उपभोक्ताओं के यहाँ मीटर लगाया जाएगा। रांची शहरी क्षेत्र में कुल साढ़े तीन लाख उपभोक्ताओं के यहाँ स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाया जाएगा। जानकारी के अनुसार रांची शहरी क्षेत्र के कुल साढ़े तीन लाख उपभोक्ताओं के यहाँ स्मार्ट प्रीपेड मीटर पूरी तरह से निःशुल्क लगाया जाएगा।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।